हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं HUDCO की, as in housing and urban development corporation की। क्विकली analysis देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो HUDCO में आप देख रहे होंगे हायर हाइज की फॉर्मेशन बरकरार है अभी भी। कुछ दिन साइडवेज था बट फिर से कंसिस्टेंसी एंड कंटिन्यूटी कहीं ना कहीं देखने को मिल रही है। HUDCO में वो फॉल का अफेक्ट नहीं दिखा जो आज मेजॉरिटी ऑफ द stocks में दिखा। यहाँ पे बायर्स इंटैक्ट थे और जो सेलिंग अपन को देखने को मिली है HUDCO में 140 के लेवल के आसपास रही है। यहाँ से स्टॉक ऊपर जा नहीं पाया, यहीं हर्डल था और आप देखेंगे कल भी यहीं तक स्टॉक आया था बट रिवर्सल हो गया था। बायर्स अपन को देखें तो 129 पे देखने को मिले, तो कल जितने बायर्स, मोमेंटम कल ही बराबर रहा है, बस थोड़ा सा अप डाउन हुआ है। तो यहाँ पे स्टॉक सही चलते हुए नजर आया। अब HUDCO में आप देखें यहाँ पे हर्डल बनते हुए नज़र ज़रूर आ रहा है, लेकिन ये हर्डल क्यों बन रहा है? क्योंकि कहीं ना कहीं 150 एक नियर बाय पे साइकोलॉजिकल लेवल है, इसीलिए यहाँ पे एक बेस बनना है। 140 पे अगर बेस बन जाएगा तो यहाँ से मोमेंटम बहुत अच्छा चलेगा, इसीलिए यहाँ पे बार बार ही हर्डल हो रहे हैं। यहाँ पे आप देखें नीचे से फॉर्मेशन अगर HUDCO की पकड़ें तो ये HUDCO रैली करता है, बेस बनता है, फिर रैली होती है, बेस बनता है, ऊपर जाता है, रैली होती है, फिर बेस बनता है, इसी फॉर्मेशन में चल रहा है। यहाँ पे भी देखें रैली हुई, बेस बना, ऊपर गया, रैली हुई, बेस बना, तो यहाँ पे फिर से ये रैली के बाद अब एक बेस बन रहा है। यहाँ पे 140 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह जब एक्ट करेगा तो स्टॉक को आसानी होगी 150 का लेवल ब्रेक करने में, क्योंकि 150 पे सबसे ज़्यादा सेलर्स एक्टिवनेस रहेगी और 150 अगर ब्रेक नहीं हो पाता है तो HUDCO फिर यहाँ से वीक होने लगेगा। तो यहाँ पे देखें तो एक बड़ा तूफान आने वाला है HUDCO में, जैसा यहाँ पे आया था कि सडनली HUDCO ने 2-3 दिन में एक ऐसा मोमेंटम पकड़ा था एक 97 के आसपास से, और स्टॉक ने 41%, 40% के रिटर्न सिर्फ 7 दिन के अंदर निकाल के दिए थे। तो वैसा ही मोमेंटम फिर से यहाँ अगर HUDCO में बनता है, और मैं कह रहा हूँ ज़्यादा नहीं, वो तो 40% की बात थी। अब अगर यहाँ से स्टॉक चल लेता है और अपना HUDCO सिर्फ 20% का मोमेंटम भी पकड़ लेता है तो 167 प्लस निकल जाएगा। तो ऐसे चलेगा HUDCO आपके आने वाले दिनों में। तो ऊपर की दिशा में पहला टारगेट कल के दिन अगर रहेगा तो वो रहेगा 145, क्योंकि 145 5 पॉइंट पहले पड़ेगा साइकोलॉजिकल लेवल के, तो यहाँ तक स्टॉक पे सेलर्स देखने को मिल जाएंगे। ये सस्टेन हो जाएगा तो 150 और 150 के बाद फिर 5 पॉइंट ले लीजिए तो 155, क्योंकि 155 पे सेलर्स जो रहेंगे वो कहीं ना कहीं स्टॉक को ढकेलने की कोशिश करेंगे कि स्टॉक साइकोलॉजिकल लेवल के अंदर क्लोज हो जाए, ताकि नेक्स्ट डे आप देखें तो वायर्स कहीं ना कहीं उतने हावी ना हो सके और एग्जॉस्ट हो जाएं जल्दी। इसीलिए ये 5-5 पॉइंट पे अपने टारगेट्स हैं, या फिर आप इन्हें रेजिस्टेंस कह सकते हैं। अब सपोर्ट की बात करें कि HUDCO में सपोर्ट कहाँ रहेगा, तो सपोर्ट अगर stock by any means unstable होता है, क्योंकि आज majority of the stocks unstable देखने को मिले, तो कल अगर ये स्टॉक अनस्टेबिलिटी दिखाता है तो 133 विल बी एट अपना पहला सपोर्ट होगा नीचे की दिशा में, दूसरा सपोर्ट यहाँ से 129 रहेगा और तीसरा स्टॉक जो सपोर्ट देगा वो 125 के आसपास। तो ये तीन अपने सपोर्ट होगा कुछ ऐसे से। तो नीचे की दिशा में अपने तीन सपोर्ट रहेंगे।
तो यहाँ पे आपको होपफुली क्लियर होगा HUDCO कैसे चलने वाला है। बस ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा लीजिए, क्योंकि यहाँ पे अनस्टेबिलिटी HUDCO में भी बन सकती है, ऐसा नहीं है। अगर आज आप देखें HUDCO बच गया है कि HUDCO फॉल नहीं हुआ है, तो ऐसा नहीं है कि HUDCO कल भी फॉल नहीं होगा। मे बी आज अच्छा चला है, कल थोड़ा सा पुल बैक के साथ स्टॉक अगर फॉल दिखा देता है तो समय नहीं लगेगा HUDCO 116 भी सोच छू जाए। तो यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाना बहुत नेसेसरी है, नतीजों का दौर चल रहा है। तो होपफुली सारी चीज़ें यहाँ क्लियर होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.